दोस्तो कि आपने ऐसे फनीचर्स देखे हैं जिने जगए के हिसाब से आप छोटा या बड़ा भी कर सकते हो और यूज़ करने के बाद आप इने देवार में होल्ड भी कर सकते हो कम जगए होनी के बज़ा से ही इन furniture को smart furniture में डिजान किया गया है तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे smart furniture के बारे मताएंगे जिनने आप आसानी से extend और fold भी कर सकते हो और कम जगए में भी easily और comfortable रह सकते हो तो दोस्तो इस पे सेविंग furniture आइडियाज को देखने के लिए बने रहे ये वीडियो के अंद तक तो चली सुरू करते हैं आज की beautiful amazing और interesting वीडियो को नमबर 7 slumber slabs आप जो furniture देख रहे हो वो नॉर्मली आपको अलमारी ही लग रही होगी लेकिन ये अलमारी साथी साथ एक बैड का काम भी करती है इस तरह के smart furniture एक अलमारी का काम तो करते ही है साथी इनके पीछे एक डबल बैड भी छुपा हुआ रहता है इन अलमारी में आप अपने जरूरत का सामान रख सकते हैं और इस furniture को पलट कर आप इसके पीछे की तरफ से एक डबल बैड निकल सकते हैं इस तरह के furniture ideas आपके घर का कापी space बचा सकते हैं और कम space में भी घर की सुन्दरता को बनाए रखते हैं नमबर 6 Extendable Kitchen Table यह table इस पे सेविंग का एक अच्छा example है क्योंकि यह कोई छोटी सी table नहीं है इसके size को आप बड़ा भी सकते हो इसे normally देखने पर आपको छोटी ही लग रही होगी लेकिन आपको बता दें कि कम जगा होने की बज़ा से इसे सांदार और smart furniture में डिजन किया गया है दरासल इस table को round safe में घुमाने पर इसके size को extend किया जा सकता है और extend करके अपने जरूरत का काम कर सकते हैं और काम करने के बाद फिर से इसे normal safe में लाने के लिए बापस से इसे round safe में उल्टा गुमाना होता है और उल्टा गुमाने पर इसके size को कम किया जा सकता है और इस तरह से आप अपने घर की काफी जगए को बचा सकते हैं दोस्तो आप जो furniture देख रहे हो वो नॉर्मली आपको एक desk की ही नजर आ रहा होगा लेकिन ये desk के साथ ही साथ एक double bed भी है जिसे कम जगए होनी के बज़ाद से smart furniture में design किया गया है ये furniture इस पे saving का एक बहतरीन आइडिया है इस desk को को double bed में बदलने के लिए desk पर लगे handle को पकड़ कर नीचे की तरफ खीचा जाता है नीचे की तरफ खीचने पर desk की double bed में बदल जाता है इस desk की सबसे अच्छी बात तो ये है इस desk को को double bed में convert करने पर desk पर रखे सामान को किसी भी तरह का कोई नुकसा नहीं होता है और सामान जेओ की तियों रखा रहता है बापस से इस bed को desk में बदलने के लिए bed को उपर की तरफ पुस्किया जाता है और smart furniture बापस से अपनी safe में आ जाता है नमबर 4, single sleeper sofa आप जो sofa देख रहे हो ये sofa के साथी साथ एक single bed भी है जगाय को बचाने के लिए इसे smart furniture में design किया गया है ये भी space saving का एक अच्छा idea है तरासल इस sofa पर बैठने के साथ ही इसे extend करके sofa से एक single bed में convert किया जा सकता है जिस पर आप comfortable होकर सो सकते हैं आप इस smart furniture का इस्तिमाल दिन में बैठने के लिए और रात में सोने के लिए भी कर सकते हो नमबर 3, snap jack ये है एक ball mounted furniture है ball mounted मतलब दीवार पर टंगा हुआ जो की जगह को बचाने के लिए सांदार और smart furniture में design किया गया है इसमें एक dining table और 4 chairs को दीवार पर hold करवा कर रखा जाता है जरूरत के समयने यूज करने के लिए सबसे पहले table की layer को open किया जाता है open करने के बाद इस table को धीरे से फर्स पर उतार जाता है और फिर wall पर लगी chairs को भी एक एक करके उतार लिया जाता है और इस तरह से पूरी dining table बनकर तयार हो जाती है smart furniture का ये idea वास्ता में बेहदी चौक आने वाला है दोस्तों आप जो सीडियां देख रहे हो ये space saving का एक सांधार idea है वो इसलिए क्योंकि इन सीडियों को smart furniture में डिजान किया गया है इन सीडियों को छट पर ही फोल्ड करके रख दिया जाता है जब इन सीडियों की जरूरत होती है तब इने unfold करके इस्तिमाल में लिया जाता है और इस्तिमाल करने के बाद इन सीडियों को आप फिर से फोल्ड करके छट पर रख सकते हो जगह को बचाने के लिए इस तरह की सीडियों का भी प्रयोग किया जाता है इन सीडियों को holding stair से बोला जाता है जो की smart furniture का एक अच्छा example है इन stairs को दीवार पर hold करवा कर रखा जाता है जरूरत के समय इन stairs को खोल लिया जाता है और जरूरत ना होने पर इनने बापस से दीवार पर hold कर दिया जाता है कम जगह बालों के लिए इस तरह की सीडियों बहुती useful सावित हुई दोस्तों आप जो टेवल देख रहे हो यह एक कॉफी टेवल है और इसका size भी कम है लेकिन इस टेवल को कॉफी टेवल से dinner table में भी बदला जा सकता है कम जगह के घरों में इस तरह के furniture बहुती useful और comfortable होते है क्योंकि इन furniture को गरूत के अनुसर चोटा या बड़ा किया जा सकता है दरहसल इस टेवल की नीचे hydraulic lifting system लगा होता है जिससे इस टेवल की height को काफी easily adjust किया जा सकता है नॉर्मली ये टेवल कॉफी टेवल की home में रहती है लेकिन dinner करने के time इस टेवल की ply को double कर लिया जाता है और इस तरह से ये कॉफी टेवल से dinner table में convert हो जाती है तो दोस्तो आज के लिए इतना ही दोस्तो अगर आपने हमारी space saving furniture ideas का पहला part नहीं देखा है तो उसे जरूर देखना link description में है दोस्तो आपको ये space saving furniture कैसे लगे क्या आप भी इस तरह से अपने घर के space को save करना चाहते है मुझे नीचे comment box में comment करके जरूर बताना आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी ऐसी है अदुबद और रोचक जानकारी हम आपके लिए लाते रहेंगे अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को subscribe जरू कर लेना और साथ ही वेल आइकन को प्रिस्टन बिल्कुल भी ना भूलना ताकि आने वाली हमारी नई वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे तो दोस्तों मिलते हैं एक और ने इंट्रेस्टिंग और अमेजिंग वीडियो को साथ तब तक लिए बाई बाई